नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि नाइस टाबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, नाइस टाबलेट को कैसे लेना चाहिए, और नाइस टाबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि नाइस टाबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए, नाइस एक ब्रैंड नेम है, नाइस टाबलेट के अंदर सौर्ट कंपोजिशन निमसुलाइड सो एमजी होता है, नाइस टाबलेट का उप्योग शरीर में दर्थ ह होने पर और सौर्ट को कम करने के लिए नाइस टाबलेट का उप्योग किया जाता है, यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज़ह से सौर्ट आ गई है, तो नाइस टाबलेट दर्थ के साथ साथ सौर्ट को भी कम करती है, नाइस टाबलेट का उप्योग शरीर की मा दर्ध आदी कंडिशंस में नाइस टाबलेट का उप्योग किया जाता है. इसके अलावा महिलाओं में मासिक धर्म के दोरान भी दर्ध से राहत पाने के लिए नाइस टाबलेट का उप्योग किया जाता है. Side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Nice Tablet की वज़ा से कोई Side Effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Nice Tablet की वज़ा से कुछ Side Effects हो सकते हैं। खून की कमी हो सकती है। इसके अलावा लंबे समय तक या बार-बार Nice Tablet का सेवन करने की वज़ा से पेट में Bleeding होने का, दिल का दौरा पढ़ने का और लखवा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की Nice Tablet को कैसे लेना recommended होता है। अब हम डिसकस करेंगे की Nice Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। लगातार 10 दिन से अधिक Nice Tablet को नहीं लेना चाहिए। और 12 साल से कम उम्र के बच्चों को Nice Tablet को देना recommended नहीं है। पेट में अलसर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किड्नी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर Nice Tablet को लेना recommended नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना Nice Tablet को नहीं लेना चाहिए। Nice Tablet के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। क्योंकि Nice Tablet के साथ शराब का सेवन करने की वज़ह से पेट में ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है। Nice Tablet मा के गर्ब में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुँचा सकती है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Nice Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकती है।